यदि आप नई प्रापर्टी या नया घर खरीद रहे हैं तो आपको रेरा के बारे में जानकारी होना चाहिए कि रेरा क्या होता है और इसके क्या उद्देश से हैं तो साथियों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि रेरा क्या होता है, इसके क्या उद्दे से हैं और इसके क्या-क्या फाइदे हैं। रेरा का full form होता है Real Estate Regulatory Authority या भी Real Estate Regulation and Development Act. यह भारत की संसत की एक अधिनियम है जो घर खरीदारों की रक्षा करने के साथ साथ Real Estate उद्योग में निवेश को बढ़ावा देने में मदद करता है। प्रत्येक राज्य में एक Real Estate नियामक प्राधिकरन यानि रेरा इस्थापित करता है कि त्वरित विवाद समाधान के लिए एक निर्नायक निकायक रूप में कारे करता है। अब बात करते हैं कि रेरा कानून की जरूरत क्यों पड़ी। सातियों हम जब भी प्रापर्टी या मकान खरीते हैं तो कुछ सालों के बाद जो डीलर होता है और जो कस्टमर होते हैं उन लोगों के बीच एक विवाद हो जाता है। और विवाद इसलिए होता है कि रीट को लेकर या के बार अवयद निर्मान या घट्या निर्मान को लेकर विवाद हो जाते हैं इसलिए इस रोकने के लिए इस कानुन की आपसकता पड़ी यह कानून बिल्डरों, डेवलपर्स और रियल इस्टेट के एजेंटों के खिलाब बढ़ती सिकायतों को ध्यान में रखते हुए बनाये गया था इन सिकायतों में मुखरूप से खरीदार द्वारा घर के दिक्रहन में देरी अनुबंद में हस्ताक्षर करने के बाद भी प्रमोटरों का गैर जिम्यदारान वैभार और विबिन प्रकार की समस्याय सामिल है साथियों जब भी आप प्रॉपर्टी खरीदें या जमीन खरीदें तो आपको इस बात का ध्यान में होना चाहिए कि वो जो जमीन है या प्रॉपर्टी है रेरा में रजिस्टर्ड है इसके अलावा उस राजी की रेरा वेबसाइट पर जाकर प्रोजेक्ट देखें जहां आप भारत में समपत्ती खरीद रहे हैं वेबसाइट पर जाकर आपको प्रोजेक्ट स्टेटस, क्रियेटर रजिस्टेशन आदी की जानकारी आसानी से मिल जाएगी परियोजना के पूरा होने से पहले कितना भुकतान किया जाएगा और बाद में कितना वितरित किया जाएगा मकान और प्लाट में होने वाले निर्मान मैप को अवस्य देखें जिस छेत्र में आप संपत्ती खरीदे हैं, उस छेत्र में संपत्ती की दर बढ़ती या घटती है क्रिपया नियम और सर्तों को ध्यान से पढ़े क्योंकि वे एक ऐसी भासा का उपयोग करते हैं, जिसे आप आसानी से समझ नहीं सकते इसे आप online check भी कर सकते हैं जिसका process मैं अभी बताने वाला हूँ सबसे पहले आपको अपने राज जी की RARA website पर जाना है वहाँ पर आपको search करना है RARA number या verify RARA number पर यहाँ पर जाकर आपको RARA registration number को enter करना है और पूरे details को देखना है और आपको मिलान करना है